हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हमारा टॉपिक है MS Word में Review Tab. इसके पहले हम लोगों ने अपना file option, home tab, insert, design, page layout, reference और Mailing Tab बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है, जिसके हमने एक एक ऑप्शंस को कवर किया है। और आज हम लोग पढ़ेंगे Review Tab. और हर बार की तरह मेरी आपसे सबसे पहले रिक्वेस्ट रहेगी कि आपको अगर इस वीडियो में या किसी भी अदर वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, कोई डाउट रह जाता है या फिर कोई कमी हो गई, कोई गलती है, तो आप प्लीज हमें वो कमेंट करके जरूर बता दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Review Tab. Review Tab में हम लोग एक एक ऑप्शन को अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें ऑप्शन है स्पेलिंग एंड ग्रामर, जिसका शॉर्टकट होता है एफ सेवन। तो स्पेलिंग एंड ग्रामर से क्या होता है, ये हमेशा दिखाता है कि आपने कोई स्पेलिंग तो नहीं गलत कर दी है, तो वो आप स्पेलिंग एंड ग्रामर से चेक कर सकते हैं। भी देखिए आप जो आप स्पेलिंग करेंगे तो देखिएगा spelling and grammar check complete, क्योंकि कोई भी इसमें गलती है ही नहीं। आप अक्सर देखते हो कि कई बार क्या होता है कि हमें एक रेड अंडरलाइन दिखती है और कई बार हमें कोई ब्लू अंडरलाइन दिखती है। देखना जैसे यहाँ पे मान लिया वीडियोस लिखा, वीडियो में अगर हम यहाँ पे ई लगा दें तो देखना यहाँ पे एक रेड अंडरलाइन आ रही है। रेड अंडरलाइन हमेशा दिखाती है स्पेलिंग मिस्टेक। और अगर हाँ यहीं पे अगर हम कहीं स्पेस दे दें एक्स्ट्रा, बाय the way कि हमने मान लिया यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा स्पेस दे दिया किसी भी जगह पे, या फिर हमने कुछ ऐसा कर दिया कि जैसे हमने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा स्पेस दे दिया, या फिर कुछ ऐसा हो जाए कि हम फुल स्टॉप के पहले स्पेस दे दें, तो आप देखेंगे कि इन जगह पे क्या होता है कि ब्लू अंडरलाइन आ जाती है। जैसे यहाँ पे ब्लू अंडरलाइन आई है ना, वैसे ऐसे एक ब्लू अंडरलाइन आ जाती है। तो ये ब्लू अंडरलाइन बेसिकली क्या दिखाती है कि ये हमारा ग्रामेटिकल मिस्टेक है। रेड अंडरलाइन का मतलब स्पेलिंग मिस्टेक और ब्लू अंडरलाइन का मतलब ग्रामेटिकल मिस्टेक। ठीक है, इस तरीके से आपके ये अंडरलाइन दिखेंगे। जैसे पेस्ट में मैंने यहाँ पे डबल एस कर दिया, अब देखना ये गलत हो गया। जब आपके डॉक्यूमेंट में ऐसी गलतियां हों और आपको सारी गलतियां एक साथ सही करनी हो, तो उसके लिए होता है स्पेलिंग एंड ग्रामर, जिसका शॉर्टकट होता है एफ सेवन। तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे, एफ सेवन प्रेस करेंगे, तो देखिए आपको एक एक करके दिखाएगा कि आपने वीडियो गलत लिखा है, आप ये वीडियो लिख सकते हो या फिर ये लिख सकते हो। आप अगर चाहो तो आप इन्हें चेंज करके सही कर सकते हो, या फिर आप ये चाहो कि जितनी भी जगह हमने ये वीडियो ऐसे लिखा हो हर जगह एक बार में सही हो जाए, तो आप सारे एक बार चेंज कर सकते हो। और अगर आपको लग रहा है कि कई बार कि हमने सही लिखा हुआ है, तो आपको इसको इग्नोर करके आगे बढ़ जाना है। तो कई बार क्या होता है ना कि कंप्यूटर की एक्चुअली जो डिक्शनरी में वर्ड सेम है, कंप्यूटर हमेशा सिर्फ उन्हें ही सही समझता है। देखना अगर हम यहाँ पे किसी का नाम लिखते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा श्याम, श्याम लिख के हम आगे आए तो देखना ये श्याम गलत बता रहा है। अगर हम ऐसे श्याम लिख रहे हैं तो, तो चलो ठीक है, ये कंप्यूटर की डिक्शनरी में सेव है। अगर मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा, फिर मैंने यहाँ से कुछ स्पेस दिया या कहीं पे क्लिक किया, तो आप देखोगे कि कई बार ऐसा होता है कि हम नाम सही लिखते हैं लेकिन फिर भी ये हमें गलत दिखाता है। ऐसा क्यों होता है कि जैसे हमने यहाँ पे लिखा यूपी, यूपी लिख के हम आगे आ गए, देखिए ये चीजें इसका मतलब इसमें सेव है, इसीलिए ये गलत आपको नहीं दिखा रहा है। चलो हम कुछ और टाइप करके देख लेते हैं। नेहा लिख दिया तो नेहा भी गलत नहीं दिखा रहा है। तो कभी अगर ऐसा हो कि आप कोई गलत, आप कोई यहाँ पे वर्ड टाइप करें और आपको लगे कि वो ठीक है लेकिन फिर भी उसको गलत दिखा रहा है, तो आप उसको ऐड भी कर सकते हैं। कैसे? आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर पे क्लिक करना है। अगर ये आपने सही लिखा है और आपको लग रहा है कि ये हमारा सही है तो आप इसको इग्नोर करके आगे बढ़ सकते हो, तो वो क्या होगा, वहां से हट जाएगी। फिर क्या कह रहा है, प्रोवाइड्स, इसमें क्या है, space between words, extra space हो गया है, तो इसको आप चेंज करके सही कर सकते हो। अगला कह रहा है ये पेस्ट की जगह आप ये पेस्ट लिख सकते हो, ठीक है, आप इसको चेंज करके आगे बढ़ सकते हो। अगला कह रहा है यहाँ पे स्पेस बिफोर पंक्चुएशन, यहाँ पे क्या किया है हमने कि जो पंक्चुएशन दिया है उसके पहले हमने स्पेस दे दिया है, उसे आप सही कर सकते हो। अगर आप चाहो तो उसे आप चेंज कर सकते हो, अदरवाइज आप उसे इग्नोर भी कर सकते हो, आपने सही लिखा है। तो ये होता है स्पेलिंग एंड ग्रामर का। अदरवाइज आप इस पर राइट क्लिक करके भी इसे सही कर सकते हो, यहाँ से भी आपको शॉर्टकट मिल जाता है। अगला ऑप्शन आता है डिफाइन का। यहाँ से आपको डिक्शनरी मिलती है, लेकिन डिक्शनरी लेने के लिए आपको क्या होना चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पे आपको साइन इन होना चाहिए। जब तक माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में आपका साइन इन नहीं होगा, मतलब साइन अप नहीं होगा, अकाउंट नहीं होगा, तब तक आप ये डिक्शनरी ऑनलाइन यूज नहीं कर सकते हैं। एक बार साइन अप मतलब अकाउंट उस पर बनाने के बाद आप इस डिक्शनरी को ऑनलाइन यूज कर सकते हैं। अगला आता है थिसॉरस। तो थिसॉरस का मतलब होता है किसी भी वर्ड्स के सिनोनिम्स दिखाना, ठीक है। जैसे कोई भी वर्ड है उसके रिलेटेड वर्ड्स के लिए, जैसे मान लिया ये प्रोवाइड्स लिखा है, प्रोवाइड्स के अगर आपको सिनोनिम्स चाहिए, इससे रिलेटेड वर्ड्स चाहिए, थिसॉरस का यूज कर सकते हो। थिसॉरस का शॉर्टकट होता है कंट्रोल वो सॉरी शिफ्ट प्लस एफ सेवन। इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि साइड में आपको देखिए प्रोवाइड्स के कितने सारे यहाँ पे रिलेटेड वर्ड्स मिलते हैं, deliver, offer, run, affords, make available, arrange for, be responsible for, ठीक है। ऐसे देखिए रिक्वायर्स, कीप्स, फीड्स, कई तरीके के आपको इसमें इससे रिलेटेड वर्ड्स मिलते हैं। अगर आपको लग रहा है कि मुझे इसकी जगह प्रोवाइड्स की जगह मुझे ऑफर्स रखना है तो आप ऑफर्स पे क्लिक कर सकते हो, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। क्लियर है? तो ये आपके यूज होते हैं किसके लिए, थिसॉरस किसी भी चीज के आपके रिलेटेड वर्ड्स के लिए। उसके बाद अगला ऑप्शन होता है वर्ड काउंट। वर्ड काउंट ये दिखाता है कि आपने कितने पेजेस ले रखे हैं अपने डॉक्यूमेंट में टोटल, उसमें कितने वन पेज ले रखा है, टोटल वर्ड्स है 98, कैरेक्टर बिना स्पेस के हैं 456 और विद स्पेस है 550, पैराग्राफ्स टोटल 4 है और लाइंस टोटल 14 है। तो ये काम होता है हमेशा किसका, वर्ड काउंट का। अगर आपको चाहिए कि सिर्फ आप स्पेस में कितने पैराग्राफ का चाहते हैं, देखिए वर्ड काउंट हमेशा देखिए आपके स्टेटस बार पे नीचे भी दिखता रहता है, वहां भी आपको दिखाता है कितने वर्ड्स हैं। और अगर आपको चाहिए कि सिर्फ इतने पैराग्राफ का हमें देखना है कि कितने वर्ड्स हैं, तो सिर्फ आप उतने को सिलेक्ट कर लीजिए, तो देखना नीचे लिख के आ जाएगा 49 ऑफ 98 वर्ड्स। आप यहाँ से भी देख सकते हो, अब आपको दिखाएगा टोटल वर्ड्स 49, ठीक है, कैरेक्टर्स दिखा रहा है। तो ये होता है वर्ड काउंट का काम। अगला ऑप्शन है ट्रांसलेट का। यहाँ से आप ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट कर सकते हो, translate selected text, mini translator जैसे आप इन्हें किसी भी दूसरी लैंग्वेज में, डिफरेंट लैंग्वेज में आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हो अगर करना चाहो तो।
इसके बाद अगला ऑप्शन आता है लैंग्वेज का। यहाँ से आप लैंग्वेज अपना चूज कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो कि नीचे अभी हमारे सिस्टम में दिखा रहा है कि इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स अभी हमारे में लैंग्वेज लगी है, कौन सी, इंग्लिश यूएस। अगर आपको चाहिए कि हमें इंग्लिश इंडिया चाहिए या फिर कोई ऐसी लैंग्वेज चाहिए तो इसको यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसके लिए आप सेट प्रूफिंग लैंग्वेज पे क्लिक करिए, ठीक है। यहाँ से आपको जो भी चाहिए, जैसे हमें इंग्लिश इंडिया चाहिए उस पर क्लिक किया, हमने इसे यहाँ से आप इसको डिफॉल्ट भी सेट कर सकते हो, अदरवाइज आप इसको ओके कर दो। देखोगे यहाँ पे क्या हो गया, इंग्लिश इंडिया। तो ये यहाँ से आप इसकी लैंग्वेज चेंज कर सकते हो। लैंग्वेज चेंज करने में बेसिकली क्या होता है, जैसे अभी देखना हमने इस तरीके से कलर लिखा तो ये सही दिखा रहा है। अगर हम ऐसे कलर लिखेंगे तो इसमें कई बार ऐसा होता है कि डिक्शनरी में कि मतलब कुछ यूएस की स्पेलिंग होती है वो की अलग होती है और इंडिया की जो स्पेलिंग होती है इंग्लिश में वो अलग होती है, तो यही बस डिफरेंस होता है। आगे देखिए है न्यू कमेंट। यहाँ से आप कोई कमेंट पास कर सकते हो, किसी भी वर्ड पे, किसी भी पैराग्राफ पे, किसी भी लाइन पे आप कोई कमेंट पास कर सकते हो। जैसे ही मान लिया Review Tab के लिए हमें कोई कमेंट पास करना है, इसको हमने सेलेक्ट किया, न्यू कमेंट पे हमने क्लिक कर दिया। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे कमेंट आ रहा है और यहाँ पे हमने कुछ भी लिख दिया, hi this is review tab, कुछ भी हमने लिख दिया एग्जाम्पल, तो हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो अब देख रहे हैं आप हमारी जो कमेंट है वो बराबर दिख रही है। तो ऐसे ही दिखती रहेगी। अगर आपको ये चाहिए कि कमेंट हमारी ना दिखे, ठीक है, जैसे अब यहाँ पे विजिबल हो रही है, इस पे जब लेके जाते तो वो ये भी दिखा रहा है कि कमेंट कहाँ के लिए पास हुई है। तो देखिए यहाँ पे जो शो कमेंट्स आ रहा है उस पर आप क्लिक कर दीजिए तो कमेंट आपकी हाइड हो जाएगी। बस यहाँ पे आपको दिखता रहेगा, जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपकी कमेंट वापस दिखेगी, अदरवाइज आप बाहर क्लिक करेंगे फिर आपकी कमेंट चली जाएगी। वैसे आप कमेंट को हाइड कर सकते हैं, तो हम शो कमेंट करा लेते हैं। दूसरी कोई कमेंट पास करनी है तो आप दूसरी कमेंट पास कर सकते हैं, फिर आप न्यू कमेंट पे क्लिक करें और यहाँ पे आप कोई कमेंट पास करेंगे। ऐसे ही आप प्रीवियस कमेंट पे जा सकते हैं, नेक्स्ट कमेंट पे जा सकते हैं। किसी भी कमेंट को डिलीट करने के लिए उस कमेंट पे आके आप डिलीट प्रेस कर दीजिए। अगर इसे भी डिलीट करना है, इस पे भी आके आप इसे यहाँ से डिलीट प्रेस कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप कमेंट पास कर सकते हो। अगला ऑप्शन आता है इंक कमेंट का। इंक कमेंट में आप यहाँ से इंक के थ्रू आप कमेंट अपना पास कर सकते हो। इंक इंक के थ्रू आपको यहाँ से पेन मिलेगा, देख रहे हैं आप। जैसे आपने इंक कमेंट पे क्लिक करेंगे, एक बार हम इसे बंद कर देते हैं, सॉरी, हाँ, एक बार हम इसे जब बंद कर देते हैं, अब देखना अगर हमें कोई कमेंट पास करना हुआ, इसे सबसे पहले हम हटा देंगे और हम शो कमेंट पे क्लिक करते हैं और इस कमेंट को हम पहले डिलीट कर देते हैं, हमें इसका कोई काम नहीं। अब अगर आप चाहते हो कि आप कमेंट टाइप करके नहीं, इंक से आप लिख के कमेंट पास करना चाहते हो, तो पेन से लिख के, तो आप इंक कमेंट पे क्लिक करो, आप देखोगे आपको यहाँ से पेन और इरेजर के दो ऑप्शन मिलेंगे। हमें यहाँ पे एक पेन मिल चुका है। अब हम यहाँ पे कोई भी कमेंट दिखे पास कर सकते हैं, हाय हेलो जो भी हमें लिखना होगा वो हम यहाँ पे पास कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे आपको इरेजर चाहिए तो आपने इरेजर लिया और आप इसको ऐसे इरेज भी कर सकते हो जो भी चीजें आपने लिखी हुई हैं, ठीक।
तो अब ये होता है इंक कमेंट का, हमें नहीं चाहिए तो हम यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। अगला देखिए ऑप्शन आता है हमारे पास ट्रैक चेंजेस का। ट्रैक चेंजेस ऑप्शन बहुत अच्छा है। इसका यूज क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल कई बार ऐसा हुआ कि हम डॉक्यूमेंट खुला छोड़ के चले जाते हैं, हम काम कर रहे होते हैं, हमें सडन कहीं जाना पड़ता है तो डॉक्यूमेंट को ऐसे ही खुला छोड़ के और कहीं भी चले जाते हैं। तो होता क्या है उस टाइम पे हमारी एब्सेंस में कोई भी इसमें कुछ भी, अ, कुछ, उम, या तो कैरेक्टर बढ़ा देता है या कुछ कम कर देता है, तो कई बार हम लोग जान नहीं पाते। हम ऐसा चाहते हैं कि जब भी हम कहीं ये डॉक्यूमेंट खुला छोड़ के चले जाएं, हमारे पीछे जो भी इसमें काम किए जाएं, चाहे कुछ टेक्स्ट ऐड किया जाए, चाहे कुछ बोल्ड किया जाए, इटैलिक किया जाए, कुछ डिलीट किया जाए, तो वो हमें पता चल जाए। इसके लिए यूज होता है ट्रैक चेंजेस। तो मान लिया हमारे पास यहाँ पे कुछ ज्यादा टेक्स्ट है, जब हमने यहाँ पे से कुछ ज्यादा टेक्स्ट अपना बना लिया है, ठीक है, इस तरीके से इसको थोड़ा सा और हम कम कर देते हैं और यहाँ भी इसे भी हम यहाँ ले आते हैं। होता क्या है ना कि अब जैसे मान लिया यहाँ पे किसी ने अगर बीच में हेलो ऐड कर दिया या हेलो ऐसे, तो अब हम जब वापस आएंगे तो हम समझ नहीं पाएंगे कि यहाँ पे हेलो ऐड किया है, या तो मैं एक एक लाइन उसको वापस पढ़ूं, तो या अगर कुछ डिलीट भी देखिए कर दिया तो हम वापस आएंगे तो जान नहीं पाएंगे। ट्रैक चेंजेस क्या करेगा कि जब आप इसको ऑन करके जाओगे तो पीछे जितने भी काम किए जाएंगे वो आप सब जान सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली बस ट्रैक चेंजेस पे क्लिक कर देना है। ये देखो जब ये ऐसा हाईलाइट होने लगे इसका मतलब ये ऑन हो गया। इसके बाद आप चाहो तो आप Home Tab पे ऐसे क्लिक कर दो और आप चले जाओ। इससे क्या होगा कि कोई जान भी नहीं पाएगा कि ट्रैक चेंज ऑन है। अगर आप इस पे क्लिक कर देते हो, यहाँ ऐसे जाते हो, तो अगर किसी को ट्रैक चेंज के बारे में पता होगा तो वो इसको ऑफ कर देगा, ठीक है। आप ट्रैक चेंज को यहाँ से ऐसे इनेबल करके चले जाओ, देखना कोई अगर इसमें कोई ऐसे चेंजेस कर रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ पे एक रेड अंडरलाइन बन गई है। अगर मान लिया किसी ने कुछ डिलीट किया, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक रेड अंडरलाइन बन गई। अगर कुछ बोल्ड किया गया तो देख रहे हैं रेड अंडरलाइन बन गई। अगर कुछ इटैलिक किया गया तो रेड अंडरलाइन बन गई। तो जो भी काम किया जाएगा वो सब पता चल जाएगा। जब आप वापस आएंगे तो आपको क्या करना है, ट्रैक चेंज पे क्लिक करना है। ट्रैक चेंजेस हमारा चल रहा है और आप जब भी इस पे जाएंगे, देखें जब जो, आ, जो, जो भी किया है, तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो देखो दिखाएगा click to show track change, track changes. इस पे जब क्लिक करेंगे हम इन लाइंस पे, तो देखिए यहाँ पे लिख के आ जाएगा कि इतना जो है वो क्या किया गया, अ फ्यू सेकंड्स वो फॉन्ट बोल्ड किया गया, ठीक है। आगे जब हम जाएंगे तो क्या दिखा रहा है, अ फ्यू सेकंड्स वो फॉन्ट इटैलिक, इटैलिक किया गया, ठीक है। तो इसके हमें नहीं दिख रहे हैं जो हमने डिलीट किया है, तो क्योंकि इसका हमने इनेबल नहीं किया होगा, इसके लिए हम शो मार्कअप पे जाएंगे और यहाँ से हम दे देंगे कि हमें क्या क्या चाहिए। हमें कमेंट्स का चाहिए, इंक का चाहिए, इंसर्टेशन एंड डिलीशन का चाहिए जो कि इनेबल है। तो देखिए यहाँ पे जब आप कर्सर लेके जाओगे तो लिख के आ रहा है वीडियो डिलीटेड वीडियो प्रोवाइड्स, इतना डिलीट किया गया है। तो ये तरीका होता है ट्रैक चेंजेस का। तो ये जो भी पीछे किया जाएगा वो सब पता चल जाएगा, कुछ भी अगर इसमें किया जाता है, ठीक है। और अगर आप ये चाहो कि जैसे जब एक सेकेंड, हाँ, अगर आप ये चाहो कि जैसे जब पीछे काम किया जा रहा है तो ये जो लाइन लाइन बन के आ रही थी वो भी ना बन के आए, तो अगले को पता ही ना चले कि कुछ ऑन है, तो आप क्या करो, जब आप जाओ तब आप ये सारे जो हैं टिक शो मार्कअप के, इनको आप सबको बंद करके जाओ, ठीक है, आप सारे इनको बंद कर दो। अब जब वो यहाँ पे देखिए कोई काम करेगा तो उसको पता नहीं चलेगा कि ट्रैक चेंज ऑन है। अब वो यहाँ पे कुछ भी कर रहा है तो उसे नहीं पता चलेगा कि ट्रैक चेंज ऑन है। अब यहाँ पे कोई लाइन वाइन कुछ भी बन के नहीं आएगा। डिलीट करेगा शौक से इसको डिलीट कर देगा, ये डिलीट करेगा, इसको डिलीट कर देगा, कुछ उसे पता नहीं चल रहा है। जब आप वापस आओगे तो आप ट्रैक चेंज को यहाँ से बंद कर दोगे, उसके बाद आप जब इसको यहाँ से शो कराओगे फॉर्मेटिंग, ठीक है, इंक और कमेंट्स, तब आपको पता चलेगा कि इसमें क्या क्या किया गया है। यही बस एग्जैक्ट होता है ट्रैक चेंज का काम। बहुत अच्छी चीज है ट्रैक चेंज, आप बस इनेबल करके जाओ और जितने मार्कअप हैं सबको बंद करके जाओ ताकि कोई जान ना पाए, ठीक है। ऐसे ही आपके ये जो आ रहे हैं, जो भी ट्रैक चेंज में किया जा रहा है, ये बलून्स में आने चाहिए, या फिर show only comments and formatting in balloons, या फिर शो रिविजन्स इन बलून। तो ऐसे देखिए सारे ऐसे इस तरीके से बलून में आएंगे। अगर आप चाहते हो कि show all revision in line, सारे रिवीजन ऐसे लाइन में आए, या फिर आप चाहते हो कि सिर्फ जो है कमेंट और फॉर्मेटिंग बलून में आए, बाकी सब लाइन में आए, तो इस तरीके से भी आ सकता है। तो मार्कअप आपको कैसे देखने हैं आप पे डिपेंड करता है। फिर स्पेसिफिक पीपल में जाके आप देख सकते हो कि ऑल रिव्यूअर को दिखाना है, जावा टी पॉइंट को दिखाना है, ठीक है। तो ये सब इसके काम होते हैं। अब इसमें जितनी भी चीजें की गई हैं, अगर आपको वो एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है तो आप एक्सेप्ट करके आगे बढ़ो, रिजेक्ट करके आगे बढ़ना है तो आप रिजेक्ट करके आगे बढ़ो। Reject and move to next, reject change, reject all changes, reject all changes and stop tracking, ये भी आप कोई भी ऑप्शन यूज कर सकते हो। अगर अभी भी ट्रैकिंग ऑन है तो आप reject all changes and stop tracking ले सकते हो। एक्सेप्ट करना है तो accept and move to next, accept this change, accept all changes, accept all changes and stop tracking. तो आप या फिर वन बाय वन आप इस तरीके से रिजेक्ट करके आगे बढ़ सकते हो, या फिर आप सारे कर सकते हो reject and move to next, या फिर रिजेक्ट ऑल चेंजेस। तो जितने चेंजेस किए गए होंगे सारे रिजेक्ट हो जाएंगे। जो एक्सेप्ट करोगे वो हो जाएंगे। जैसे स्टार्टिंग वाला हमने एक्सेप्ट किया था तो वीडियो प्रोवाइड सर जो डिलीट हुआ था वो चला गया। जो आप रिजेक्ट कर दोगे तो फिर जो भी पीछे किया गया वो आपका सब रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही देखो मैं आपको एक चीज और बताऊं कि ट्रैक चेंजेस में एक है लॉक ट्रैकिंग। जब आप ट्रैक चेंजेस ऑन करके जाओगे, अगर किसी को पता भी चल गया कि ऑन है तो वो बंद नहीं कर पाएगा, आप उसको लॉक करके भी जा सकते हो। तो आपको क्या करना है, लॉक ट्रैकिंग पर क्लिक करना है, ठीक है। अब ट्रैक चेंजेस ऑन करके लॉक ट्रैकिंग पे हमने क्लिक किया। अब यहाँ से आपको एक ऑप्शनल पासवर्ड दे दो, जैसे मैंने दे दिया वन टू थ्री फोर, ठीक, वन टू थ्री फोर, इसको हमने यहाँ से ओके कर दिया। अब अगर आप कहीं चले जाते हो और आपने ट्रैक चेंजेस ऑन कर दिया, ठीक है, आप चाहो तो इसको आप बंद करके जाओ शो मार्कअप को, ताकि कोई जान नहीं पाएगा कि आप ट्रैक चेंजेस ऑन करके गए हो, ठीक। अब इसमें कोई भी कुछ कर रहा है, अगर मान लिया उसे नॉलेज हुआ भी ट्रैक चेंजेस का और उसके दिमाग में एक बार आया भी कि अरे हो सकता है ट्रैक चेंजेस ऑन हो, उसके उसने अगर एक बार ये किया भी, उसके दिमाग में आया भी, तो भी वो इसको बंद नहीं कर पाएगा। अगर वो ऑन है तो वो ऑन है, उसको आप कोई बंद नहीं कर सकता। अगर वो इसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट भी करेगा तो भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। और जो वो यहाँ से करेगा वो सब अब रिकॉर्ड हो रहा है, उसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट भी नहीं कर सकता है, कुछ नहीं कर सकता है। बंद करना चाहेगा तो वो बंद भी नहीं कर सकता क्योंकि उसे पासवर्ड देना है। जब आप वन टू थ्री फोर जब आप पासवर्ड डालेंगे तो आपका यहाँ से ट्रैक चेंजेस जो होगा वो पता चलेगा। बस यही होता है ट्रैक चेंजेस का काम, ठीक है। बस आपको क्या करना है, आप ट्रैक चेंजेस को ऑन करके जाना तो देखो ऐसे हो जाएगा, आपको सब पता चल जाएगा कि पीछे उसने क्या क्या किया। और आप लॉक करके जा सकते हो, कोई अगर जान भी जाएगा तो उसको ऑन नहीं कर पाएगा, ठीक। तो ये तो हो गया ट्रैक चेंजेस। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है, हम एक बार सारे यहाँ से सबको रिजेक्ट कर देते हैं, ट्रैक चेंजेस को बंद कर देते हैं, रिजेक्ट ऑल चेंजेस कर देते हैं। अब देखिए अगला ऑप्शन यहाँ से क्या है, कंपेयर का। कंपेयर से क्या होता है कि आप दो डॉक्यूमेंट को कंपेयर कर सकते हो। कैसे कंपेयर कर सकते हैं, जैसे मान लिया एक डॉक्यूमेंट हमने आज ये बनाया, ठीक है, इसे हमने सेव करके रखा Insert Tab के नाम से, तो एक डॉक्यूमेंट मैंने ये बनाया और मान लिया क्या हुआ, अगले दिन मैंने इस पे कुछ और कंटेंट यहाँ से लिखना शुरू कर दिया, ठीक है। ये तो ऊपर वाली जो मेरी रिपोर्ट है, फॉर एग्जाम्पल ये वाली जो हमारी रिपोर्ट थी ये थी एक जनवरी की। अब ये जो नीचे वाली हमारी रिपोर्ट है ये है दो जनवरी, सॉरी दो जनवरी की, ठीक है। अब मान लिया कि मुझे एक फाइल तो मेरी एक जनवरी से कल सेव हो चुकी थी, आज मैंने इसमें दो जनवरी पे इस पे मैंने कुछ और काम किया है एग्जाम्पल के लिए, तो मैं इसे दोबारा से सेव करूंगी क्योंकि मेरी एक, एक जनवरी में जितना काम हुआ था वो उसमें रहे और दो जनवरी में जो हमने काम बढ़ाया है वो हमारा अलग फाइल में सेव हो। तो हम क्या करेंगे, इसे हम एफ ट्वेल्व से सेव एज कर देंगे। एफ ट्वेल्व में सेव एज से मैंने Insert Tab टू के नाम से इसे सेव कर दिया, ठीक है। अब क्या हुआ, एक जनवरी वाली फाइल में हमारा सिर्फ इतना काम सेव था और दो जनवरी वाली फाइल में यहाँ तक का सेव हो गया। अब अगर हमें इनको कंपेयर करना पड़े, सडन अगर हमसे कोई पूछ दे कि आपने कल कितना काम किया था और हम भूल जाते हैं कि हमने कल कितना किया था, तो हम इन्हें कंपेयर के थ्रू देख सकते हैं कि हमने कल कितना किया था। इसके लिए आप कंपेयर पे क्लिक करिए। पहले आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अपना चूज करिए जो पहले वाला था हमारा, जो हमने सबसे पहले सेव किया था इंसर्ट के नाम से, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ से क्या लेना है, रिवाइज डॉक्यूमेंट लेना है जो हमने अभी दोबारा सेव किया है Insert Tab टू के नाम से। अब इसे हम ओके कर देंगे। तो जब हम ओके करेंगे तो आप देखेंगे कि ये दिखा रहा है कि यहाँ पे ये इसमें कुछ नया इंसर्ट किया गया है जो कि आपका यहाँ पे दिखा रहा है कंपेयर डॉक्यूमेंट में जो अलग है वो आपका ऐसे दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपका ये भी दिखा रहा है कि पहले वाली जो फाइल थी उसमें सिर्फ यहाँ तक लिखा था और दूसरी वाली जो फाइल है उसमें कहाँ तक लिखा गया है, यहाँ तक लिखा गया है। ये ऐसे आपको पता चल जाएगा कि आपने दोनों में क्या किया है। ऐसे कंपेयर में अगला ऑप्शन आता है कंबाइन का, जो कि इन दोनों को कंबाइन कर सकता है, इन दोनों को मिला के एक बना सकता है, तो वो होता है कंबाइंड। आपको भी आपको सेम प्रोसेस यूज करनी है कि आपको इसमें दोनों अपनी फाइल को सिलेक्ट कर लेना है और आप उन्हें कंबाइन कर सकते हो, ठीक है, मर्ज कर सकते हो आप उनको। तो हम इस पे मर्ज पे क्लिक कर देंगे। बेसिकली यही होता है हमारा क्या, कंपेयर डॉक्यूमेंट, ठीक है। चलिए अब इसे हम यहाँ से हटा देते हैं। अब बढ़ते हैं हम अगले पे। एक सेकेंड, हम्म, व्यू का हम इसका नॉर्मल प्रिंट लेआउट ले लेते हैं। अब हम आपको आगे बताते हैं इसमें ऑप्शंस। तो देखिए अब अगला ऑप्शन इसमें क्या आता है, ब्लॉक ऑथर्स का। यहाँ से आप ऑथर को ब्लॉक कर सकते हैं। अगला क्या है, रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग। देखिए गाइस रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग भी बहुत अच्छा है। जैसे ट्रैक चेंजेस में क्या था, हम पासवर्ड लगा के जाते थे, लोग पीछे से काम कर लेते थे और हमें बाद में पासवर्ड खोलने पे पता चल जाता था कि किसने क्या किया है, ठीक है। अब अगर आप चाहो कि कोई काम कर ही ना पाए, आप सिर्फ इसमें इसको रिस्ट्रिक्ट करके जाओ, डॉक्यूमेंट खुला छोड़ के जाओ, लेकिन इसमें कोई कुछ कर ना पाए, तो इसके लिए आप रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग यूज कर सकते हो। डॉक्यूमेंट ओपन रहेगा पर ये रिस्ट्रिक्टेड रहेगा, इसमें आपका पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा, तो आप छोड़ के भी चले जाओगे तो इसमें कोई कुछ कर ही नहीं सकता है, ठीक है। ये ट्रैक चेंजेस से भी बढ़ के है। तो दोनों ही ऑप्शन अच्छे होते हैं। अब रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ से देना पड़ेगा कि आप क्या क्या रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हो। देखिए हमने बेसिकली, एक सेकेंड, हम रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग पे जब क्लिक करते हैं तो हाँ, तो हमने मान लिया कोई भी अपने डॉक्यूमेंट बनाया और अच्छा ये हमारा कंबाइंड वाला डॉक्यूमेंट है, हम अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पे पहले वापस आ जाते हैं जो हमने अपना बना के रखा था। तो ये Insert Tab 2 के नाम से, ठीक। अब हम यहाँ से रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग पे जाएंगे और हम यहाँ से क्या करते हैं, आप यहाँ से ये जितने ऑप्शंस हैं सबको इनेबल कर दीजिएगा। देखिए हमारे में अभी ये लॉगिन नहीं है, इसीलिए ये ऑप्शन हमारे में अभी इनेबल नहीं हो रहा है। मैं इस पे एक shorts बना दूंगी कि कैसे इसको, इसको रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, कैसे आप अपनी फाइल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इसको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसे हम यहाँ से भी हटा देंगे। और लास्ट ऑप्शन है स्टार्ट लिंकिंग का। तो स्टार्ट लिंकिंग की मदद से आप इसमें कोई भी काम अपना डायरेक्ट पेन से लिख सकते हैं। स्टार्ट लिंकिंग में क्या होता है, आपको पेन मिल जाता है, वहां से आप पेन या फिर किसी भी चीज का यूज करके आप इस पे लिख सकते हो। बस आपको स्टार्ट लिंकिंग जब क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ से पेन, हाईलाइटर, इरेजर, ऑब्जेक्ट्स और इस तरीके से बहुत सारे आपको ब्लैक पेन और देखिए आपको तरह तरह के पेन मिल जाएंगे। आपको जिससे भी लिखना है आप वो ले सकते हो और आप इस पे ऐसे कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। बस ये यूज तब किया जाता है जब आप कुछ ऐसा ऑनलाइन पढ़ा रहे हो या आपको कुछ लिखना है स्क्रीन पे, तो आप इसके लिए आप इससे स्क्रीन पे लिख सकते हैं। बहुत अच्छी चीज होती है कि इससे कोई भी चीज हमें स्क्रीन पे हमें आसानी से लिख सकते हैं। देख रहे हैं आप, ठीक है। अब हमें इसको इरेज करना होगा तो हम यहाँ से इरेजर ले लेंगे और हम यहाँ से सारा कुछ अपना इरेज भी कर सकते हैं। ऐसे ही जब आप पेन ले रहे हैं कोई भी, तो उसका आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं, कोई भी कलर आप ले सकते हैं। इसकी थिकनेस भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फिर जब आप लिखेंगे आप देखेंगे कि कुछ इस तरीके से आपका कंटेंट लिखेगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा स्टार्ट लिंकिंग का। ठीक, अब आपको हटाना है सारा कुछ, आप इरेजर लेके सारा कुछ अपना ये हटा भी सकते हैं जितनी भी चीजें आपने यहाँ से लिख रखी है। सो गाइज यही था हमारा आज का tutorial review tab. इसमें हम लोगों ने अपनी सारी चीजें अच्छे से कंप्लीट कर ली हैं। एक ऑप्शन जो हमारा रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग का बचा है, जो कि अभी मेरे में इनेबल नहीं हो रहा है क्योंकि हमारा लॉगिन नहीं है, तो मैं इसको आपको ज़रूर बताऊंगी किसी shorts के थ्रू। बाकी मैंने कोशिश की है सारे ऑप्शन आपको अच्छे से समझ में आ जाए। कोई डाउट रह जाता तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में व्यू टैब के साथ में। All the best, have a nice day, thanks for watching.